तो वेलकम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Kushal Vijay, ये है SavageProgrammer, स्वागत है आप सभी का। तो आज के वीडियो में हम डिस्कशन करने जा रहे हैं Roadmap first year के स्टूडेंट्स के लिए जो कि अभी अभी एडमिशन लेंगे कॉलेजेस में। तो यार गाइडेंस होना ज़रूरी नहीं कि यार चार साल बर्बाद कैसे करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ और बता दूं, ये Roadmap उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि सी एस ब्रांच से रिलेटेड हैं या उस डोमेन में इंटरेस्ट रखते हैं। तो अगर आप दूसरी ब्रांच से तो सब्सक्राइब करके आप लीव कर सकते हैं। तो यार सबसे पहले हमें एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखनी है और मोर प्रेफरेबली हमें ऐसी लैंग्वेज सीखनी है जो कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कंसेप्ट्स को फॉलो करती हो, लाइक सी प्लस प्लस। और मैं प्रेफर करूँगा सी प्लस प्लस because आपके College में सबसे पहले आपको सी लैंग्वेज पढ़ाई जाती है, लेकिन आप साथ ही साथ सी प्लस प्लस भी सीखिए क्योंकि मोस्ट ऑफ द कंपनीज उसे प्रेफर करती हैं। उसके बाद हमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के कंसेप्ट अच्छे से लर्न करने हैं क्योंकि वो आपको जब कंपनी में जॉब करोगे ना तब भी काम आएंगे। तो यार अब क्या होता है, बहुत बच्चे बहुत इंटरेस्ट लेते हैं कंप्यूटर साइंस डोमेन में, तो उसके रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं सब अच्छे से करते हैं, लेकिन इसी बीच वो अपनी सीजी मेंटेन करना भूल जाते हैं। तो सीजी मेंटेन करना भी बहुत ज़रूरी है और मैं सिर्फ ये चीज़ फ़र्स्ट ईयर के लिए बोलूँगा ताकि आगे आने वाले जब प्लेसमेंट सीज़न आएगा या इंटर्नशिप सीज़न आएगा तो आपको प्रॉब्लम ना हो सीजी के बेसिस पे, ठीक है। तो यार ऊप्स के जो कंसेप्ट्स हमने पढ़े ना अभी, उन्हें सिर्फ लर्न ही नहीं करना है, उन्हें अच्छे से समझना भी है और इम्प्लीमेंट करके भी देखना है, क्योंकि ये सारे कंसेप्ट आप actually real world problem solve करने में यूज़ करोगे जब आप, अ, किसी कंपनी में काम करोगे, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट जॉब करोगे जब आप, ठीक है। तो इन्हें अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। अब यार जब फ़र्स्ट ईयर में आप इतनी सारी चीज़ें कर लोगे तो आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा एक लैंग्वेज में अच्छे से कोड का, कोडिंग करने का, और दूसरा आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के कंसेप्ट्स भी आते हैं, तो आप क्लासेस व्लासेस सबके बारे में अच्छे से समझ जाओगे। तब आपको साथ ही साथ शुरू करना है कोडिंग प्रॉब्लम सॉल्व करना कॉम्पिटिटिव प्लेटफॉर्म पे लाइक कोड शेफ, और ज़्यादा हार्ड प्रॉब्लम नहीं करनी, सिर्फ बेसिक प्रॉब्लम आपको शुरू करनी है आपके फ़र्स्ट ईयर में, ताकि आगे जाके आपकी जो बेसिकली फाउंडेशन स्ट्रांग होगी इससे आपकी, ठीक है। तो ये फ़र्स्ट ईयर का आपका पूरा चिट्ठा ख़त्म हो चुका है। तो यार फ़र्स्ट ईयर ख़त्म होने के बाद आपकी दो महीने का वेकेशन होगा, उसको वेस्ट नहीं करना है, उसमें डी एस ए अच्छे से पढ़ना है। डी एस ए ख़त्म नहीं होगा उन दो महीने में, बस शुरू कर देना है आपको डी एस ए पढ़ना। और कैसे पढ़ना है, क्या करना है, वो मेरी डी एस ए वाली जो Roadmap है वो आप वीडियो अगर आप नहीं देखी है तो ज़रूर देख लेना, उसमें सारा चिट्ठा मैंने क्लियर करा है कि डी एस ए कैसे पढ़ना है आपको अच्छे से और कितने टाइम में आप सारा कवर कर सकते हो, ठीक है। तो डी एस ए हो गया। अब क्वेश्चन बहुत सारे करना है, तो जैसे ही कोई आप डी एस ए पढ़ोगे, मेरे Roadmap में आपको अच्छे से पता लगेगा कि मैं कैसे क्वेश्चंस करने की बात कर रहा हूँ, ठीक। तो यार अभी तक आप बेसिक प्रॉब्लम्स कर रहे थे कोड शेफ पे, ठीक है। तो अब आपको कॉम्पीट करना शुरू करना है कॉन्टेस्ट में जो कोड शेफ पे होते हैं, like cook off, like lunch time, like long challenge. तो इनमें कम्पीट करना अब आप शुरू कर सकते हो और प्रैक्टिस इससे बहुत होगी आपकी, ठीक है। अब ये जो ड्यूरेशन होगा ना, जब आप कॉम्पिटिशन्स देना शुरू करोगे, इसी ड्यूरेशन में आपको अपनी डोमेन भी डिसाइड कर लेनी है कि आपको आगे किस डोमेन में काम करना है। जैसे कि मशीन लर्निंग हो गई या फिर एआई हो गया या फिर वेब डेवलपमेंट हो गया, एंड्रॉयड डेवलपमेंट हो गया, तो ये तब आपको डिसाइड कर लेना और उस पर्टिकुलर फील्ड के बारे में अच्छे से सारा जो नॉलेज है वो कलेक्ट कर लेना, ताकि आगे जा जाके आपको रिग्रेट ना हो कि यार ये क्या चूज़ कर लिया मैंने, ठीक है। अब डोमेन भी चूज़ हो गई, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन भी कलेक्ट कर ली है, तो सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होती है कोई किसी डोमेन को अच्छे से समझने के लिए प्रोजेक्ट्स बनाना। अब आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं होगी डोमेन की, आपने सीखना शुरू किया, आपने ट्यूटोरियल्स देखे होंगे, आपने कोर्सेज लिए होंगे, आपको थोड़ी नॉलेज हुई होगी। उसके जब आप कोर्स करते हो कोई तो उसमें माइनर प्रोजेक्ट्स बनवाते हो, तो ऐसे कर करके आपके माइनर प्रोजेक्ट्स बन जाएंगे। आप यूट्यूब से आइडिया ले सकते हो, मैंने मेरा एक और वीडियो है प्रोजेक्ट्स के ऊपर, उससे आपको मिल सकता है कि किसी भी डोमेन में प्रोजेक्ट्स कैसे आप बनाते हो, ठीक है। तो वो वीडियो नहीं दिखा है तो वो वीडियो ज़रूर देख लेना। अब यार यहाँ तक आते आते आपका जो साल, जो सेकेंड ईयर है ना, वो ख़त्म होने आएगा। तो अब सेकेंड ईयर ख़त्म होने के बाद जब आपका थर्ड ईयर शुरू होने वाला होता है, तब इंटर्नशिप सीजन शुरू होता है। यहाँ पे आपको इंटरव्यूज़ के लिए प्रिपेयर होना बहुत ज़रूरी है, तो आपको इंटरव्यू प्रिपरेशन शुरू करनी पड़ेगी। इंटरव्यू प्रिपरेशन कैसे करनी है उसके लिए मैं एक वीडियो बनाऊंगा आगे, लेकिन अभी के लिए मैं यही बोलूँगा कि प्रीवियस ईयर एक्सपीरियंसेस ज़रूर पढ़ें, मॉक इंटरव्यूज़ करें अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। अभी आप प्रोजेक्ट्स और कॉम्पिटिटिव की भागदौड़ में डीएसए को भूल मत जाना। डीएसए की प्रैक्टिस आपको कंटिन्यू रखनी है, तो उसको हमेशा हैंड इन हैंड चलाते रहना आपकी कॉम्पिटिटिव के साथ भी और प्रोजेक्ट्स के साथ भी। अब आपने इतना एक्सपीरियंस आपको हो गया होगा कि माइनर प्रोजेक्ट से क्या मेजर प्रोजेक्ट्स बना सको अपनी चूजन डोमेन में, ठीक है। तो आपको अब मेजर प्रोजेक्ट बनाना भी शुरू करना है। तो यार जब हम इतना टाइम दे देते हैं ना एक पर्टिकुलर डोमेन को, आपने मेजर प्रोजेक्ट्स भी बना लिए, काफ़ी टाइम दे दिया एक पर्टिकुलर डोमेन को, तो आप अब इधर स्विच कर सकते हो किसी और डोमेन में, क्योंकि थोड़ा इंटरेस्ट कम होने लगता है, या फिर आपको मज़ा आ रहा है तो आप कंटिन्यू भी कर सकते हो। अब यार अगर आधा साल बीत गया थर्ड ईयर का और इंटर्नशिप सीजन यही पीरियड होता है इंटर्नशिप्स का, तो अगर आपकी इंटर्नशिप नहीं मिली है, अगर मिल गई तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मिली है तो आप थोड़ा है ना ऑफ कैंपस के लिए ट्राई करना शुरू कर सकते हो और अपने प्रोजेक्ट्स और अपने डीएसए स्किल्स पे ज़्यादा फोकस करो। ऐसा नहीं उम्मीद नहीं हारनी, क्योंकि प्लेसमेंट अभी बचा हुआ है, ठीक है। और आपकी इंटर्नशिप लग जाती है तब तो बहुत ही बढ़िया है यार, आप बहुत सारी अदर डोमेन्स को एक्सप्लोर करो, नई नई चीज़ें सीखो, नए नए प्रोजेक्ट्स बनाओ और साथ ही साथ डीएसए की प्रैक्टिस रखो, क्योंकि आगे प्लेसमेंट में तो काम आना ही है ना। तो अब आते हैं यार थर्ड ईयर के बाद जो वेकेशन आएगा आपका, जो कि बहुत क्रूशल होने वाला है, क्योंकि इस टाइम पे आपको इंटरव्यूज़ के लिए बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है, अपना डीएसए अच्छे से रिवाइज करना है और प्रोजेक्ट से अच्छे से गो थ्रू हो जाना है, ताकि जब आपके इंटरव्यूज़ होंगे प्लेसमेंट के लिए, तो अब आप रेडी हो बिल्कुल, ठीक। यहाँ पे और एक्स्ट्रा चीज़ें ही मैटर करेगी कि यार आपके कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे हैं, आपने अपना रेज्यूमे कितने अच्छे से मेंटेन कर रखा है, आपने क्या क्या किया है प्रीवियस थ्री इयर्स में अपनी इंजीनियरिंग की लाइफ में। तो प्लेसमेंट सीजन ही बहुत लंबा चलता है, तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको डीएसए अच्छे से रिवाइज करना है, प्रोजेक्ट्स अच्छे से गो थ्रू करना है और ऑफ कैंपस के लिए अप्लाई करना है, साथ ही साथ ऑन कैंपस के लिए। रैप अप करते हैं यार, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। और अब जिन जिन फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को जानते हो या जो जो अभी एडमिशन लेने वाले हैं उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करना, थोड़ी उन्हें गाइडेंस मिल जाएगी इससे। और रैपअप में यही कहूँगा कि तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे आप किसी भी डोमेन में, लर्न, प्रैक्टिस एंड डेवलप। तो these three things are really important, आप इन्हें फॉलो करिए and you will excel everything, you will reach milestones. तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया हो, शेयर करें, सब्सक्राइब करें and stay tuned for such amazing content. Thank you, bye.